मैंने जहां तक देखा है कि Bollywood के जो भी celebrities हैं वो कभी किसी एक program में नहीं आएगी चलिए बात करते ही हीरा Digital Gold के बारे में हीरा Digital Gold जो है हमारी company की वो एक काइन है और जिसको हमने एक्छेंज पे लांच किया है और इंशाल्ला एक काइन जो है किट को Gold Market के उपर चलेगी आपको कोई भी profit देने की ज़रूरत नहीं है आप खुट transfer करके पैसा ले सकते हैं कि आपके उपर होता है उसका नफा और नुकसान का मतलब ना उनको मैंने कोई funding किया है ना मैंने उनको कोई पैसे दी ना आज भी मुझे देने की जरूरत है चाहे वो बड़े celebrities क्यों ना हो बड़े politician क्यों ना हो बड़े cabinet minister क्यों ना हो वो मुझसे मिलना चाते हैं वो आना चाते हैं मेरे पास ठेक है एक बड़े सवाल की तरफ move करेंगे हीरे digital gold के पास इतना digital gold आता कहां से है डिखे डिजिटल तो आप जानते हैं कि डिजिटल होता है एक bank के world deposit के ओपर आप जितने पैसे deposit करेंगे आप उतना gold hold कर सकते bank के तरो ले सकते हो जैसा आप लोगे आपके market cap में वो gold आए और आप उसको sale कर सकते ही और बई कर सकते ही हमशकार आज हम ऐसी सक्षित से आपको मिलाएंगे ऐसी सक्षित के बारे में आपसे बात करेंगे जो किसी भी introduction की महतार्स नहीं है देखे बहुत सब्सक्राइब सुर्कियों में रहती हैं और सोशल वर्क को लेकर अपने सुर्कियों में रहती हैं और पॉलिटिकल पार्टी के अगर बात करें तो पॉलिटिकल पार्टी और महिला इंपार्लमेंट को लेकर भी मैं बहुत सुर्कियों में रहती हैं और उन्हें मैं आपको बता दू सबसे बड़ी बात कि उन्हें कुईन ओफ पॉलिक्टिकल स्टाटिजी भी कहा जा सकता है तो आप गैस करिए कि मैं किसके बारे मैं बात करी होंगी जी हाँ आपने बिल्कुल सही गैस किया है बात कर रही हैं डॉक्ट्र नौरा शेक जी के बारे में बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे 1 to 1 में और यहाँ पर आप पब्लिक डिमांट पर आज आपको बलाये गया है और पब्लिक जो है जो जनता है आपके बारे में जानना चाहती है बहुत सारे सवाल आपसे करे जाएंगे तो क्या आप तैयार हैं अपने फॉलोर्स को जवाब देने के लिए जी कोशिश कर लिए जी बिल्कुल तो लौरा जी सबसे पहले आप सोन भी करना चाह好吧 कि मतला कि आपके बारे में 29 में जिथन आम आपके बारे में जानी हूं आपके बारे में आपके बारे में उनके करते हैं क्योंकि आपके आपके बारे में काफी इंट्रिस्ट्व मुशं कि आप काफी इंट्रेस्टेड है क्या इसके पीछे का मतलब है जी मेरा नेटिव तीरिपती है अंदर प्रदेश और वहां पर मैंने पढ़ाई की और उसके बाद थोड़ा मुस्लिम कम्यूनिटी में जो है को एजूकेशन को जो है अपने घरहों में फैमली में नहीं मानते तो काफी फैट करके मैंने पढ़ाई किया और फिर उसके बाद मैंने बिजनेस मेंजमेंट भी पढ़ा और उसके बाद आज तक भी मैं पढ़ती ही रहती हूं जो जरूरत होता है जो सब्जेट होता है उसके लिए मैं हमेशा और मैं सब लोगों को भी यही कहना चाहूंग आज भी जो जरूरत होती है उसकी study करते रहते हैं तो क्या आप अपने जंता को उन सवालों के जवाब देनी के लिए पूरी तरी किसे तैयार हैं बिलकुल मैं तैयार हूँ आप सवाल अपनी मर्जी से कर सकती हो ठीक है तो सबसे पहले बात करेंगे कि आप education के बारे में आप भी बात करेंगे हमारे research के साबसे मेडम आप जो हैं हीरा गुरॉप की CEO है इसके लावा महिला Empowerment Party के प्रेसिडेंट है नौरा शेक ग्लोवर foundation के भी आप founder है हीरा digital gold की founder है CEO है आप इतने सारी चीजें कैसे handle करती है एक साथ यह सब उपर वाले का देन है जो हमदुल्रब मैं तो नहीं handle करती बस मैंने ये काम जो शुरू किया या जो बिसनेश शुरू किया अच्छे कामों के लिए शुरू किया अगल्स के JULY के लिए शुरू किया GIL 지금 के लिए शुरू किया और जो गरीब घब格ए की महिलाएं थे लेडिस थे उन सब को मैंने बिजनेस सिखाया हीरा ग्रूप सिर्फ एक बिजनेस नहीं है हीरा ग्रूप लाखों लोगों को जिन्दगी देने का एक जरिया है और हीरा ग्रूप जो है लाखों लोगों को भलाई करता हुआ आस तक आया है और हमारी कमपणी के तरू लाखों की आउरतों को जो है एक एमपोवर मिला के अवरतें भी बिजनेस कर सकती हैं और वो बिजनेस को हैंडिल कर सकते ही तो इस तरह से मैं जैसे बिजनेस करना है करती आई हूँ उपर वाले की मदद है मेरे साथ क्योंकि आप एक महिला हैं और महिला होने के बाद इतनी सारी चीजों को आप अकेले मैं कि बना में में वाले बदलाव कुला ना एया सभग दीं हो जा तो जब लड़की पीदा होती है जो स्षीड बाटों थर्ट में भी ड़ी आजाती है बहुत सारे चीज़ों में तबदील आती है तो यह सारे चीज़ें देखते हुए तो जब उपर वाले ने दोनों को equal rights दिया है equal justice दिया है दोनों को बराबर पैदा किया है तो फिर वो business भी कर सकती है politics भी कर सकती है पढ़ाई भी कर सकती है यह तो बहुत सारी महलाई कहते आते थे मगर मैंने practical करके बताया है कि educational institution को मैंने form किया और जैसे तिरुपती में हमारी college है जिसमें girls college है 1000 से जियादा girls जो है आस तक भी वहां पर पढ़ते ही 5700 student वहां से डिग्री पढ़कर और जो है यह किये ही उसी तरह से कोचीन उसी तरह से महारास्ता उसी तरह बहुत सारे जगा पर मैंने यह करके और मैंने कहा नहीं बलके उसको चला कर बताया है कि इस तरह से चला कर बता सकते हैं फिर उसके बाद प्राबलमस आते थे इन चीजों को चलाने में fund requirement होते ही पेमेंट्स requirement होते ही तो फिर मैंने business को establish कि आहिरा ग्रूप को जैसे textile, gold, granite बहुत सारे चीजों को जो general business होते ही इंडिया से लेकर international level में मैंने इस business को farm करके और 2015 में super hundred में हमारी company का list आया था इंडिया के super hundred में तो खासकर से जो है मैंने इतने उंचा ही पर ले जा कर हर महिला को हर बच्ची को मैंने ये बताया कि आउरत भी जो है business भी कर सकती है और वो educational institution भी खाइम कर सकती है खासकर से question है था कि हिजाब पहन कर हमारे लड़कियां काम नहीं कर सकते तो वो हिजाब पहनने वाले तमाम लड़कियों के लिए मैं एक example बन गई हर वो औरत के लिए जो अपने घर में बैट कर ये सूसती है कि मैं हिजाब पहनने के के बारे में जानना चाहेंगे हीरा गुरूप 1998 में स्टार्ट एक अच्छी सी कंपणी और इसमें हम जूलरी शापिंग माल्स लांच किये महाराष्टा करनाटका आंदरप्रदेस और भी बहुत सारे जगा पर और इसमें आनलाइन पर भी लोग पर्चेस करते ही और खासकर अच्छा प्रफॉर्मेंस जो है पब्लिक में किया है और हीरा गूरूप ने आज भी लोगों के भरोसे को जीता है पैसे कमाने से ज़्यादा लोगों के भरोसे को हीरा गूरूप कमाया है आगे कितने टाइम में अगर हम देखते हैं आज से पास साल बाद भी उपर जाते हैं तो क्या कुछ हमें बदलाब देखने को मिलेंगे और लोगों को ये जानने में भी बहुत इंचरिस्ट है कि हीरा गुरूप उनके लिए किस तरीके से काम कर सकता है हीरा गुरूप जो है अब आने वाले दिनों में सारे लोगों के लिए हीरा गुरूप काम करेंगे गरीब बच्चों के स्कूल के फीस के लिए और जो छोटे-चोटे स्मॉल बिजनेसे कर दी जो न्यू स्टाट अप होते ही उन लोगों को इंवेश्टमेंट करने के लिए औ और खासकर से जो है बहुत सारे चीज़ों में जो गॉर्ल का बिजनेस है उसको आगे बढ़ाने में और गोल के आउटलेट जो है हीरा ग्रूप आगे चलकर 800 से ज्यादा उटलेट जो है इंडिया में उसमें पार्टनर बनने के लिए जो है कोशिश कर रही है जो डीजिटला हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपार्चुनूटी रहेगी और काफी अच्छा बिजनेस रन होगा और महिलाएं जो गोल्ड का खाहिश रखते ही और यह करते ही एक बार में जाके वो परचेस नहीं कर सकते तो थोड़ा थोड़ा परचेस करके वो अपनी खाहिशात को अप हम बात करें तो महिलाओं के लिए रिजर्वेशन किया गया है 33% का और काफी ऐसी स्कीम्स चलाई जाती है महिलाओं के लिए जो महिलाओं को आगे बढ़ाने का काम करती हैं तो क्या समझे क्या यह जो आपका एक महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए और महिला को कितना जा स्टार्ट हुआ वो महिलाओं के जरीए से स्टार्ट हुआ था और हीरा ग्रूप जब स्टार्ट हुआ तो पूरे हिंदुस्तान में इस्टाबलिश हुआ और इंडिया के 700 डिस्टिक्स में हीरा ग्रूप के कमिटी महिलाएं ही बने और बिजनेस में भी 90% महिलाएं ही हैं त कि पहले दिनों में पहले जमाने में जो भी चीज़ें चलते थे जब भी उनको इनसाफ मिलने का एक खदम उड़ता था तो वहां फोरन से फोरन एक फोल्टिकल लीडर आते थे और उनका जो भी उपर को आना है वाच करना है उसको खदम कर देते थे तो फिर मैंने महिलाओं क के लिए दिली में जो है मैंने स्टाट किया और में कंटेश्ट किया 2009 स्थ भार में नहीं हैं बहुत बड़ी टाकट देने वाली पार्टी है आगे भी चलकर जो 33% रिजर्वेशन बिल है इसके लिए सुबसे पहले महिला एमपोवर्मेंट पार्टी ही जुबान उठाई थी कि हमको पॉलिटिकली 33% हिसा क्यों नहीं मिलता है और हमको क्यों नहीं रिजर्व होता है अपना हक होता है तो उख बिल भी जो है जो है मैंशुकर गुजर हूं कि जो गवर्नमेंट की के उनूंने वो बिल को पास किया और ये बिल को जितने लोगों ने भी सपूर्ट किया भले वो किसी भी पार्टी के यो ना होँ उन सब की मैं शुकर गुजार हूं कि इस बिल को पास करके महिलाओं के मुखाम को जो है उन्होंने एक वूंचे मुखाम पर रख दिया कि इनको 30% जो है रिजर्वेशन है तो यह महिला के लिए लड़ाई जारी रहेगी है और यह हमेशा कंटिन्यू रहेगी क्यों कि अब ब अपनी बात जाके वहां नहीं रख सकती हैं हार महिलाए हे और जो भाहर प्वेस कर रहे हैं नहीं बता सकती हैं जो अल्ड़ी के उनने किसी मैहिलाओं के लिए की और human rates में मैंने बहुत सारा काम किया जो भी महिला को ससुराल के तरफ से सताया जाता था उसको कहीं नाइन साथी पूंसती थी वो महिला समझ कर कमजोर पढ़ जाती थी तो उसका हाथ पकड़ कर हमने खड़ा किया और महिला समझकर वो फीचे हो जाती थी कि मैं एक अवरत हूँ, मैं एक लड़की हूँ तो फिर हम सब ग्रूप ने उसको पकड़कर खड़ा किया और कहा कि नहीं तुम महिला नहीं तुम एक बेटी है, तुम एक माँ है, तुम एक बेहन है, तेरी बहुत बड़ी respect है तो उटकर खड़ी हो जा, हम तेरे साथ में हैं, तो आगे भी चल कर जो है, हमने अपने website के उपर mobile numbers दिये ही, services दिये ही, email दिये ही, जो भी महिला को problem आता है, वो आज भी email करती है, रात में भी, जरूरत में भी, कभी कुछ hospital की जरूरत हो, कभी कुछ legal की उनको जरूरत हो, अगर हमारी टीम बैठी है, हमारे legal team बैठी है, हमारे टीम जो है, legal services के लिए बैठी है, तो जरूर से जरूर, वो सारे जितना पासिवल है, उनका help करने के लिए कोशिश करते हैं, जे, बहुत बिरिया, आपके बहुत सारे बड़ी colleges भी है, एजुकेशन सेक्टर में भी पास्टल के साथ पढ़ते हैं, और वहां पर उनको जो है, डिग्री, PhD के साथ, और पोस्ट ग्याजवेशन के साथ, और हमारे Islamic तालीम के साथ जो है, बच्चियां पढ़ते हैं, अब तक बच्चियों का ही है, और वहां पर पढ़ाने वाले teachers भी लड़कियां ही, और वहां पर उसको मैंने एक 5 स्टार लेवल में बनाया ताके हर लड़की वहां खुशी के साथ, खुशी के माहूल में रहे कर जो है, उसको तालीम हासिल करें, अब तक 14 बैचेस निकले हैं पढ़कर, जो 5,700 स्टूडेंट, मगर हमारी हर स्टूडेंट जाकर एक स्कूल उपन की है एक कालेज उपन की है और पढ़ाई पर हमारी बहुत जियादा महनत है क्योंकि बगएर पढ़ाई के, बगएर एजुकेशन के इनसान एक जानवर बन जाता है, और जब उसके पास पढ़ाई आ जाती है तो वो इनसान बनता है, और परे पैरों पर खड़ा होता है, अब हम आरे चीज़ों को रन किये तो क्या हम अपना घर रन नहीं कर सकते हैं, किसी पर वो डिपेंड नहीं रहते हैं, उनको सबसे पहले यही सिखाते हैं, कि डिपेंड नहीं होना है, अपना काम जीना है, मगर सब के साथ प्यार, महबबत के साथ, पूरे फैमली के साथ अच्छा और हमारे हर लड़किया आज भी मेसेज करती हैं कि आप आज हमने इंटरनेट पर डेटा एंट्री सीक लिए आज हम गोगुल में जा रहे हैं आप हमको अमरीका से काम मिल रहा हैं को यूएस बहुत अच्छा लगता है यूएस से काम मिल रहा है आप हम घर बैठे बैठे जो ह हो उसको हट नहीं करना है पूरे काम करते रहो यह दुनिया को बताना है बहुत बढ़िया इस बीच अपने दर्शकों को बताना चाहूंगे कि इस तरीके से महिलाओं के लिए काम करना किसी की आपा बढ़ना किसी की मा जैसे बनना किसी के दोस्त बनना और उन महिलाओं को स कि कितना सच है इस बात में और क्या कुछ बताना चाहेंगे अब इस बारे में तरश्यकों को पर उसके बाद मैं आकर तेलंगाना में जैसे एलक्षन अनोंस किया वह पुलिटिकली बेसे के ओपर अरश्ट किया गया मुझे और कुछ केस लगाए गए कुछ एलिगेशन लगा सब्सक्राइब किया और सुप्रिम को ने भी कहा है सुप्रिम कोड में जो है यह मैटर चल रहा है और ये कंपणी शिरीफ महिलाओं के अंदर उनको वोजी देने के अंदर बेरोजगारों के लिए चल रही थी और जिस दिन मुझे अरश्ट कर लिया गया था उस दिन भी हम हमारी पार्टी इतनी बड़ी हो जाएगी के लोग इस तरह सूचेंगे के हम भी इतने यह हो गए तो कभी 1998 से 20 years 25 years के प्रफॉर्मेंस पब्लिक के सामने हैं कभी भी कुछ छोटा complaint नहीं था कमपनी के ऊपर कुछ भी लेने देने के मामिले में आज भी कमपनी के पास बहुत सारे sources हैं इसलिए हमारे जितने भी members हैं जितने भी कमपनी में जैन किये ही वो आराम से हैं फ्री से हैं जब भी हमारी कमपनी start हो जाएगी जब भी हमारी कमपनी running हो जाएगी उसके लिए वो साथ देने के लिए आज भी हजारों लगों के message daily आते रहते ही यह जो भी अफाएं होते ही कुछ लोग होते ही damage करने के लिए और खास कर से एक महिला होती है तो उसको खास damage करने के लिए जो भी वो कोन कर रहे ही, पूरे हिंदुस्तान को भी मालूम है, पूरे वर्ल्ड को भी मालूम है, जो M.I.M. की पार्टी है, जो है इदराबाद में रहती है, और उनके लिए बहुत तकलीफ वाली बात है, एक मुस्लिम लेडी होकर मैं आगे आना, उन्होंने एक चंद लोगों को लगा दिया है यूटूब में, इदर उदर बाइट कर जो है गलत सलत बातें डालने के लिए, तो वो करते रहते ही, मगर उसके लिए हम फीचे नहीं है, हम हक के लिए हमेशा साथ है, हमको इंडियन जुडिशियल पर खास कर से भरोसा है, इंडियन कांस्टिटूशन के और हमें पूरा मकमल यकीन है, हमें इंसाह में इंसाथ मिली है, मिलेगी और मिलतीरेगी, और दे जिस तरीके से एक गृषटूरूप यतना आगे भड़ रहा है, क्या किसी गूर्मेंट का सपोर्ट है जैसे डानियम बानी के बारे में कहा जाता है? जी देखो गवर्नमेंट के सुपोर्ट तो हमने कभी नहीं मांगा है ना कोई गवर्नमेंट के सुपोर्ट को हमने देखा है हम जब से भी कमपणी चलाए लीगल वे में चलाए ही जो जो खानून के बराबर चलना है उस तरह से हम company को चलाए ही, कभी भी इस तरह के उस तरह के काम करके हमने किसी से भी support नहीं मांगा है, आज भी court में खड़कर मेरी यही आवाज है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, यह चीज़े ऐसे ही, यह चीज़े ऐसे ही, मैंने IT return file किया है, मैंने GST pay किया है, मैंने company और business क चलाया है, और आगे भी चल कर अच्छे से जो है, मैं company को चलाना चाहती हूँ, जब हमारी company लीगल है, और अच्छे से चल रही है, तो government भी support करेगी, हर agency को भी पता है कि company क्या है, अभी 2024 चल रहे है, तो अगर 10 साल की बात कर, याने कि 2024 में, 2034 में क्या achievement रहेगा company का, कितना आगे देख सकते हैं, हमारी company दो project जो है, बहुत बड़े launch करती है, already Hira Gold तो काइन launch कर दिया है, exchange के उपर, और बहुत अच्छे अंदाज में हमारा काइन आगे बढ़ रहा है, गोल का, और दूसरा हमारे साथ काफी लोग जो है, जुड रहे हैं, और तीसरा हमारा project जो है, Indian golden cities जो है, हम लेकर आ रहे ही, और ये 700 smart cities बनाएगा, और 6 lakh एकर land जो है, डवलप होगी, और 32 lakh villas जो है, बनेंगे, जो वो विलास बनेंगे, जो हर गरीब इनसान भी जो है, उसको purchase कर पाएगा, और जो मालदार 5 star में, जो बड़े बड़े पैसे देके रहते ही, उस तरहा क जो है, जो है, विलास, हम नार्मल लोगों को भी जो है, देने की कोशिश करेंगे, एक बहुत बड़ा ड्रीम रहेगा, जो है, हम बहुत बड़ा ड्रीम लेकर, जो है, हिंदुस्तान में काम करना चाहते ही, 30 states में भी करना चाहते ही, ठीक है, मैडम, एक बात मैं आप सा और उनका एक खौफ है कि एक मुस्लिम फेस मैं ही होना चाहिए और दूसरे नहीं आना चाहिए, तो फिर अल्ला रबुलालमीन ने मुझे हिंदुस्तान से लेकर 50 कंट्रियों में मशूर कर दिया, तो सारे महिलाएं मेरे साथ होने लगे, और पूरे देश के लिए मैंने ने न को सपोर्ट करने की बात स्टेश पे करना अलग होता है, प्रैक्टिकली इंटर्नल महिला को सपोर्ट करना अलग होता है, यह हमारा प्रैक्टिकल और इंटर्नल महिलाओं को सपोर्ट करने का ब्लाटपार्म है, और यह ब्लाटपार्म किसी से भी बरदाश्ट नहीं हो सकता और उनसे खास बरदाश्ट नहीं होता है इसलिए ये डेमेज्श करने की पूरी नीकोशिश करते हैं अगर पूरी फयार को अगर चेक करेंगे ये पहता है उनके ही लोग ही और नहीं हैं घर फयार्श को आप चेक कर दीजाए उसके बाद मैंने उस पर fight किया, उस पर clear seat ली, उसके बाद मैंने 100 करोड का मानहानी case लगाई, जितने भी इल्जाम उसमें लगाए थी, तो वो इल्जाम को जो है उनके ओपर थाबित हो गया, अब कोट ने जो है 100 करोड उनके ओपर final कर दिया, और final करने के बाद वो अब high court क जो है श्टे के लिए चले गए, और तो जाहर से बात है कि हक एक दिन जीत के रहेगा, चाहे वो high court को जाए, supreme court को जाए, और हमारी हक की लड़ाई जो हो ये वो जारी रहेगी, और कोई भी कुछ भी करे, मैं हक के लिए लड़ाई करते, जी बिलकुर, तो hero group और डॉक्टर नौरश है कि आपके बीच में, जो उपर जो supreme court के जो लगे हुए हैं, मामले चल रहे हैं, क्या लगता है कि बतलब कब तक ये सब फटम हो जाएगा, या कितना time लगेगा ये सब होने में, supreme court ने देखी है, जिस दिन से, और क्या वो मामले हैं, का पहले से supreme court ने जो है, हिरा आदा करती हूँ, कि supreme court ने सबसे पहला order ही, उसमें लिखा था, कि restart your business with your investor, सबसे बड़ी बात थी वो company के लिए, पूरा survey करने के बाद, पूरा एक करने के बाद, जो तुमारे साथ रहना चाहते ही, तुम उनको रखके business करो, जो जाना चाहते ही, उनको clear करके भेज दो, जब 20 साल, 25 साल company ने वोफादारी ने भाई है, तो हम कभी भी doubt नहीं करेंगे, तो हमारे लोग मेरे साथ हैं, और उनको लेकर मैं साथ चलना चाहती हूँ, आखरी सांस तक यह चलती रहेगी, और इन्शालला एक खियामत के सुबा तक यह company चलती रहेगी, जब तक end of day नही चलती रहेगी, क्योंकि यह हक पे है, यह किसी को धोका देने के लिए, दगल बाजी करने के लिए, ऐसा नहीं है, अगर ऐसा होता तो मैं face करकर इतने सालों तक हर लड़ाई को face करके यहां नहीं बइच सकती थी, तो फिर मैं face कर रही हूँ और मैं बता रही हूँ, और को करती हैं, या फिर यह सब की तर आपको बहुत जादा पसंद करते हैं, और मैंने जहां तक देखा है कि बालीवोट के जो भी celebrities हैं, वो कभी किसी एक प्रोग्राम में नहीं आएगी, जब हीरा ग्रूप है तो दस साल तक जहां भी जैसे टीटन किर्केट हुआ, वहां भी अगया, अगर मैं कल चाहूंगी, मैं यहां से मेसेज कर दूँगी, कि मेरे घर में यहां प्रोग्राम है, आप आजाये, सारे लोग आजाये, और यह बहुत प्यार महबत करते हैं, वो इसलिए कि मैं सोशियल वर्क करती हूं, ना उनको मैंने कोई फंडिंग किया है, ना मै यह मुझे जरूरत नहीं पड़ी है कभी भी, और वो सारे इंविश्टिगेशन हुए ही उन चीजों के सारे चीजे में, तो मैं हमेशा इनसानियत को लेके चली हूं, एक मजहब पर, एक बात पर, एक मसलक पर नहीं चली हूं, मैं सारे लोगों को साथ में लेकर एक फैमली अकसद है इसके इस प्लान का, हीरा डिजिटल गोल्ड जो है हमारी कंपणी की वोन एक काइन है, और जिसको हमने एक्छेंज पर लांच किया है, और इन्शालला ये काइन जो है किटको गोल्ड मार्केट के उपर चलेगी, और ये काइन आगे के दिल, किटको गोल्ड मार्क किया है और आगे चल कर आपके पास अगर काइन रहेगी तो आप जूलर में जाके फिजिकल गोल्ड जो है आप ले सकते ही इस पर काम चल रहा है इस पर वर्क चल रहा है आप आराम से जाकर आपके जोब में है आपके वैलेट में काइन है आपने एक एक काइन परचेस करके र अज भी हमारा हेजडी जी हीरा डिजिटल गॉल्ड काइन लांच हुआ है पूरे वर्ल में इसका नाम मशूर है जैसे कि हीरा डिजिटल गॉल्ड में काफी इंवेस्टर लोगों ने इंवेस्ट किया है ठीक है तो जो इंवेस्ट करते हैं लोग उनको उनका रिटन भी आनलाइन के उपर देखती हो कि तुम्हारा काइन का प्राइस कितना बड़ा है कितना कम होगा है आपको कोई भी प्राफिट देने की ज़रूरत नहीं है आप खुड ट्रैंसपर करके पैसा ले सकते हैं कि आपके ऊपर होता है उसका नफा और नुकसान का मतलब कमपणी आज तक कभी उस तरह के चीजों में अगर किसी को भी एक भी पैसा कमपणी कहीं पर यरर आ जाता है किसी ने पेमेंट ट्रैंसपर कर दिया या हमारे अकॉंट में नहीं आया या उसको मिल नहीं पा रहा है तो कमपणी तक वो बात पहुंच जाती है वो मेसेज क्यू पर यह एरर आते हैं कमपणी के डिपार्मेंट तक आ जाती है वो चीज़ इमेल में तो फोरें कमपणी उसको क्लेर करती है कभी एक दो ऐसे प्राबलम्स होते भी है क्यूंकि काफी लोग ट्रैंसेक्शन करते हैं यह नाचुरल है नार्मल है तो कही है हीरा डिजिटल गोल गोल ट्रेडिंग एक्षेंज के ओपर लांच है यह जरूर से जरूर कंटीनु रहेगा और इसको फूर डालर से लांच किया था श्क्राइब पर प्राइज उसका टू यह में तो काफी अच्छा रिस्पांस है तो जरूर से जरूर इंशाला यह कंटीनु रहेगा आपकी क यह कर दिदेऑ जो प्राब्लं के आने तक के लिए एक भी ऐसे बंडे को ले कर आये कि जिसे कोई पू healthcare आपका है और सारे इंह चूर में और कर दिया जाए को ड़न कर दिया जाये उसके लिए और वसक्त में कस्टिमर को प्राब्लं नहीं हो तो ख़ candee कर बंद लória और यह तो सारी दुनिया जानती हों प्राबलम की वजह से मेरे मिंबर को प्राबलम Aah Yeah का बी वह सेफ है रज भी ऑनके पैसे कमपड़ी के पास सेफ है और कल भी वह सेफ है जैसे भी कोट का फैसला जैसे भी वो यह होंगे तो उन लोगों के लिए कोई भी प्राब्लम नहीं है ना पहले था ना अब रहे गाई जा हीरा डिजिटल गोल की इंवेस्टर्स को अगर आपसे मिलना हो तो वो कैसे मिल सकते हैं क्या आपसे मिलना आसान है क्योंकि कहा जाते हैं कि आप मिलते नहीं है बहुत इजिली आपसे नहीं मिला जा सकता क्या यह साही बात है जी बिल्कुल सही है क्योंकि आप भी जानती है कि मेरा सुबों से शाम तक जो है अभी आपके जो इंटर्व्यू के लिए भी जो है दो तीन दिन पहले से मैंने प्रिपेर किया ये टाइम को निकालने के लिए बीच में से तो मुझे बिजनेस भी संबालना है लोगों को भी देखना है तो मैं हेच्चार डिपार्मेंट को कंट्रोल करने में ही मेरा मिनिट मिनिट चला जाता है और जो मेंन एक परसन होता है तो उसी को मैं कांट्यक्त कर पाती हूँ और उसी के लिए अब मैं अगर मिलती बेड़ जाओंगी तो मैं बिजनेस बिल्कुल से बिल्कुल कर नहीं पाती है ये बात सच है लाखों की लोग मिलना चाते हैं तो पासिबल नहीं है मेरे पास कभ किम्रमंडी है गुरूरी है मुझे मिलन नहीं है। इसलिए मैं कभी भी लोगों को मिलना छोड़ी नहीं हूं वू हूँ जो लोग मुझे मिलना चाहते हैं, मैं जब मुझे मौ Dent from तो मेरे पास टाइम और मोखे की बहुत कमी है अब जो मैं इस्टाबलिश करने जा रही हूँ उसमें तो मुझे मिनिटें क्या सेकेंडों को गिनना पड़ेगा इस तरह से काम करना पड़ेगा मैं उनके ही लिए काम कर रहे हूँ उनके भलाई के लिए काम कर रहे हूँ उनके सेफटी के लिए काम कर रहे हूँ उसमें मेरा एक पार्ट और बढ़ गया पहले से ज्यादा लीगल डिपार्मेंट्स कोर्ट्स, लायर्स वगएरा सब इनके लिए भी मेरा काफी टाइम चले जाता है इसके लिए भी मैं जो है काफी टे इा इस वजह से मुझा से मैं जब मुझे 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 मिलेगा मैं बड़ी माँ भूजी के इन a चोटा इनसन है । बड़ा इनसान है मैं सबसे बड़े खुशी से और प्यार से मिलती हुए बड़े इंसान को डिले कर सकती हूँ चोटे इंसान को डिले नहीं कर सकती मैं उसको पहले बुला कर बिल स्नाय एक टाइम नहीं है मेरे पास पस इतना है एक बड़े सवाल की तरफ मुफ करेंगे हीरे डिजितल गोल के आप उतना गोल्ड है, छोल्ड कर सकते हो, बैंक के तो ले सकते हो, जैसा आप लोग है, आपके मार्केट के आप में वो गोल्ड आए और आप उसको सेल कर सकते ही, और बई कर सकते ही, बई भी कर सकते ही, इसमें मार्केट में क्या होता है, कि आप हमारे काइन को आज बई कर ल फोरी दुनिया को हमारे पास क्यापिटल होता है उतना गोल्ड हम खरीच सकते ही और बेश सकते ही तो हीरा डिजिट्ल गोल्ड की निवेस्टर का एक सवाल है कि यह जो डिजिटल गोल्ड है क्या कभी यह फिजिकली शॉप के फोमेट में आ पाएगा जी बिलकुल बहुत जल्द आने वाला है और अल्रेडी हमारा फिजिकल काईन है जो वन गिराम परचेस करते हैं फाई गिराम परचेस करते हैं क्योंकि आपके पास डिजिटल गोल्ड की कमपनी है आप खुद भी एक सीओ है इतना सारे बिजनेस हैं स्कूल्स हैं कॉलेजिस हैं इसके बावजूद भी लोगों की जो जो इनके पैसे रिटर्न नहीं करते लोटाते नहीं है ऐसा क्यों लोग बात कर रहे हैं यह कुछ ल लोग है और जो अपने इनमीज जो है उनको बिठा दिये हैं तो वह दस लोग जो है यह बातें बोलते रहते ही जब उनको आप सर पकड़ के खींच के पूचिंगे के हीरा गुरूप क्या तुम्हें पैसे देना है तो बोलेंगे ना हम सी वह कुछ जानते ही ना अज तक व तक भी्हुम्ण बीड़ जो टो मुझे दु़ करना चाहते ही तो बादनां करना चाहते ही एमेज को दो करना चाहते ही जबडार रहा है कौन है जबके 120狂ज सहके इंचर आफेस अगर मैं तुम्हें देना है तो तुम आओगे मेरे शोरूम में तुम आओगे मेरे आफिस पे वहां आके तुम सर्च कराओगे कि तुम्हारा नेमबर दोगे तुम ट्रेस कराओगे तुम मांगोगे अगर तुम YouTube पे बोल रहे हैं के मुझे पैसे आना है पैसे नहीं आए Hungary चो फिर यह गलत बात है कूँ कि वह लीगल प्रोशीज़र भी नहीं है और यह लोग मुझे बदनाम करना जाते हैं खुछ जोग पैसे देकर और ऌबनाम को मुझे बजा दिये तो फिर हम तो नार्मल है ना तो कई लोग कुछ बोलते रहते हैं तो उस पर हमको ने लीगल में डाकुमेंट के तहट जाएंगे तो वहां पर यह सब बातें जूते साबित होंगे अगर वैसा हो था तो कोट फूरूफ कर देती कोट में चल रहा है एजनसी बुला रहे हैं हैं यह अ贵ाहिभग अहटसे सुनके और आपसे मिलके एक बात और है जहेंं हाती है कि महिलो की धु किमपनी है तो क्या आप लोग संशी कोई पूरश्च शामिल नहीं है यह सारा जो काम台व है बाते अलप महिलों के लिए हैं कि पहीं को एंपवर करना चाहता हे बाफ, मैं महिला अकेली नहीं हूं मेरा बाप मेरा भाई नहीं, मेरा मैरा हस्बेडिन भी है, मेरा बच्छा भी है, सब लोग है मेरे सब्सकार प्रोच जो करणी मैं सब कैसे हुए। और उनको आगे बढ़ाना चाहती हूं मैं लेकि आपको पॉलिटिक्स में आने का जो आइडिया है वो क्यों आया कैसे आया आप इतना सब कुछ कर रही हैं महिलाओं के लिए तना कर रही है आपका अपना खुद का एंपायर है उसके बाद फिर पॉलिटिक्स में मेरा क्यों ना हो चाहे कितना बड़ा उन्चाए पर उनने वाला क्यों ना हो उसके पास पॉलिटिकल पवर भी हिंदुस्तान में बहुत जरूरी होता है और तो मैं महिलाओं को पॉलिटिकल पवर देना चाहिए अगर पॉलिटिकल पवर नहीं है तो बहुत कुछ होता है तो फ साल जो है तरहा-तरहा के कोशन किये और पार्टी को डिजाल करो बड़े-बड़े पुल्टिकल लीडर्स मेरे सामने पेपर लाए रिजाइन कर दो पार्टी को निकाल दो आप बस आभी आपको कार में लेकर चले जाएंगे मगर मैंने नहीं मेरे जितने लोग लाखों के मेर महिलाओं के तो क्या बढ़ा वहिर बिल्कुल बहुत बढ़ाओं मिल रहा हैं और जितने महिलाओं मेरे सास्थ काम कर रही है वो इतनी खुष होते हैं कि हम पहले भी कबी कुछ काम होता तो पुली स्टेशन के जाते थे कमिशनर को बात करते थे, ASP को बात करते थे तो वो ऐसे हम को भेज देते थे अब खाली हम काट दालती है हम महिला एंपोवर्मेंट पार्टी के फलाने प्रेसिडेंट ही, फलाने मिंबर ही, फलानी चीज है, फलाने हम लोग यहां पर तो फॉरन वो रेस्पेट दे के बिठाते ही बोलते ही के मेडम क्या बात है, तुम्हारा मसला क्या है, बताओ, हम जल्द से जल्द क्लेर कर देंगे और काफी महिलाएं खुश ही, काफी महिलाएं जैन किये महिलाओं के साथ अपने देश के भाई, सब और अपने सारे लोग जो है, इसके अंदर जैन किये हुए ही, और बहुत खुश है महिलाओं पार्टी, एक सिकुलर पार्टी है और महिलाओं को जो है ज्यादा इंपोवर करना चाहती है और खासकर से जो है, और देश में जो गिरे हुए तबखे, जो गरीब तबखा, जो खरीए, विलेजे सी उन महिलाओं को भी बताना चाहती है कि तुम भी बहुत कुछ हो आज़े आज़ो बस उनको हाथ पकड़ कर चलाना चाहती है आपने जो हैदराबाद में मुद्दे उठाएं वो किसी से छुपे नहीं है पुरा देश उन मुद्दों के बारे में जानता है तो क्या हैदराबाद के लिए कि क्या आपका विजन है और हैदराबाद को आप कैसा बनाना चाहती है फ्यूचर में हैदराबाद क्या है कि गरीब ही रह गए रिक्षा चलाने वाले रिक्षा ही चलाते रह गए है रिद्राबाद नहीं बलके मैं पुरे देश के लिए सुषती हूं कि पुरे देश के अंदर बदलाओ लाना चाहती हूं जो वो बारिश पड़ी तो हमारे स्कूल बंद हो जाते ही धूप आई तो हम बहुत अच्छे हो जाए हमारे बच्चों के स्कूल बहुत अच्छे हो जाए हमारे देश के बेरोजगार लोग जो है रोजगारी में आ जाए हमारी देश की महिला जो भी एक महिला अपने आपको कमजोर समझती है वो ताखत में आ जाए ताखतोर हो जाए यही मेरी खाहि करती आ रही है जिए ऐसी इक पाटी के सामने खड़े हो जाना और ऐसी शक्तिशलीं पार्टी के सामने बेधड़क कर बोलना और चुनौति देना इतनी पावर इतनी शक्ति कहां से आती है मैडम देखिए जो लोग समझते हैं कि वह इतना बड़ा है वो इतना बड़ा है तो हम इसके साथ ऐसे बताएंगी अगर नाइंसाफी जहां भी होगी वो कितना भी बढ़ा क्यों न हो हमारे लिए वो बड़ा नहीं लगता कभी भी तो हम उसके सामने जरूर खड़िंगे और बात करींगे हमारी पार्टी का स्लोगन ही जेस्टिस फार हुमेनिटी है और हम जहां पर इंजेस्टिस होगी हम जरूर जुबान उठाएंगे हमारे लिए कोई बड़ा नहीं होता है हमारे इंसाफ बड़ी होती है इंडिया का खानून बड़ा होता है इंडुस्तान के अंदर उससे बड़ा हमारे सामने कि एक गड़बंदन देखने को मिले बीजेपी का आपके सब देखिए एक बात है कि हमारी पार्टी आज तक किसी पार्टी से गड़बंदन नहीं है और ना किसी पार्टी से नफरत है ना किसी पार्टी की बुराई है हमारे पास जो पार्टी के कोई भी नेता गलत करेंगे ह निए भी आंसे को Colorado के लिए खड़े हो चाहिंगे जो पाली हो जारे महीलाओं ने अपने दिखर के मददक कर दो को देखेंगे और उनकी मदद करें प्राइब करेंगे हम उनकी मदद ने के लिए खड़ी हो जाएंगे पार्टी का बनाना और लोगों का विश्वास जीतना तो क्या ऐसे मुद्दे रहेंगे कैसी बाते रहेंगे जिसको लेके लोगों को विश्वास बनेगा आपके ओपर वैसे तो काफी महिलाएं हैं काफी लोग है जो अलड़ी आप पे बहुत विश्वास करते हैं लेकिन फर कारेज्ग बुटी कालिया रहुल गांदी अनों उनको गाली दिए हमारी वो पार्टी नहीं हमारी पार्टी के मुद्दों गरेंगी देश के मुद्दों पर बात करेंगी और हम आशा करते हैं कि यह आपको पसंद आया होगा आपको खास लगा और आपके आएंगे तब तक लिए और नॉरशेक को आपका आप आप आगे भी आपसे मिलेंगे जरूर और कोई नए इंट्रिव्यू के साथ दुबार से हाजिर होंगे तब तक के लिए मुझे दीजिए जासत नमस्कार